नमस्कार दोस्तों, आप सब सोच रहे होंगे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, है ना। अरे कुछ नहीं यार, बस ऐसे ही बातें करने आया हूँ आपसे। वो क्या है ना, फ़िलहाल अभी कुछ दिन पहले ना मैंने एक टीज़र देखा, एक बहुत ही बड़ी मूवी का। बताऊँ? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आदिपुरुष का। ओ एम जी, क्या मूवी है, बिग मेगा बजट, पाँच सौ करोड़ की मूवी। बताइए, इतनी बड़ी स्टार कास्ट, इतने लीजेंडरी डायरेक्टर, इतनी ऑसम मूवी बना रहे हैं, क्या गजब बना रहे हैं। आप सब ने ना हम सब की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का ठेका ले रखा है क्या है? रामायण को क्या आपने एक काल्पनिक घटना समझ रखा है जो इस तरह की मूवी बनाएंगे? सर मैं भी एक ना एक छोटा मोटा आर्टिस्ट हूँ, एक छोटा मोटा एक्टर हूँ जो अपने एक कंटेंट को देता हूँ, बट मुझे भी पता होता है किसी भी धर्म, किसी भी जाति, किसी भी समुदाय के इंसान को, उनकी भावनाओं को हमें ठेस नहीं पहुंचाना अपने कंटेंट के द्वारा, है ना, अपने काम के द्वारा। आपने तो पूरा का पूरा पिक्चर ही दे दिया, वाह क्या गजब बात है, clap for you sir, awesome. ऐसे बनती है। अरे आप तो बहुत बड़े हैं, आप तो बहुत बड़े नाम हैं, आप बहुत बड़ी हस्ती हैं, हैं। रामायण कोई काल्पनिक घटना नहीं है, कोई पंचतंत्र की कहानी नहीं है जिसे इमेजिन किया और हाँ ठीक है कार्टून फॉर्म में प्रेजेंट कर दिया, ठीक है। रामायण एक सच्ची घटित घटना है जिसे हम सब ने देखा है कि हाँ क्या होता है, क्या हुआ है एक्चुअल में। अगर नहीं बनानी आती है आपको तो एक काम करिए, श्री राम जी की रामायण देख लीजिए, ठीक है।
Ramanand Sagar ji.
अगर वो भी नहीं देख पा रहे हैं तो आप एक काम करिए, हमारे यहाँ आ जाइए, ठीक है, हम आपको रामलीला दिखा दें, जो नुक्कड़ नाटक होते हैं उसमें भी आप देख लेंगे करेक्टर्स कैसे होते हैं, ठीक है। बट आपको तो कुछ पता ही नहीं है ऐसा लग रहा है, है ना। एक अरे मेरे को पता होता है, ठीक है आप इफेक्ट्स ला रहे हैं, बहुत अच्छा है, आप हॉलीवुड को मैच करना चाहते हैं, you don't have any right कि मतलब हॉलीवुड को आप मैच करना चाहते हैं, ये नहीं देख रहे हैं कि आप हॉलीवुड के पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है। मुझे खुशी हो रही है कि हाँ चलो इंडिया आगे बढ़ रहा है, वी एफ एक्स ला रहा है, सब बहुत अच्छी चीज़। रिसेंटली ब्रह्मास्त्र देखी, गजब वी एफ एक्स, ठीक है। बट क्या करेक्टर दे दिए हैं, ये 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 रावण बनाए हैं आप, हैं, ये बजरंगबली भी बनाए हैं आप, हैं, क्या है बजरंगबली ऐसे दिखते हैं क्या? उनको चमड़े का वो पहनाया जाता है, बेल्ट लगा दिए हैं, ये दिखा दिए हैं। अरे सर एक्चुअल में पिक्चर कैसी है बजरंगबली, ये देखिए ऐसे दिखते हैं, पंचमुखी हनुमान जी ऐसे दिखते हैं, श्री हनुमान जी हैं वो, हैं।
हम हर धर्म की इज्जत करते हैं, सम्मान करते हैं, पर अपने धर्म को ना बहुत सुपीरियर रखते हैं, बहुत ऊपर रखते हैं। और आप हमारे धर्म के प्रति, हमारे भगवान के प्रति, हमारी आस्था के प्रति मजाक बना रहे हैं, हुँ? ऐसा मत करिए, ठीक है। अगर दिखाना है तो सही वे में दिखाइए, वरना ये नहीं है कि वी एफ एक्स के तौर पे आप उसे कार्टून मूवी बना दिए पूरे। अरे उससे आपसे बेहतर तो कार्टून वाले हैं, कार्टून भी ना बहुत बढ़िया ढंग से बनाई जाती है, बना कर रख दिए हैं पता नहीं क्या। और रावण, रावण को आप जानते हैं कि कौन था वो, है? लाख बुराइयाँ होंगी, ठीक है, बुराई पर अच्छाई की जीत हम दिखाते ज़रूर हैं, लेकिन पता है वेदों का ज्ञानी था, बहुत बड़ा पंडित था, है? हिमालय पर्वत को अपने तप से हिला दिया था उसने, है? शिव तांडव, शिव तांडव की रचना करी थी उसने, महान था वो। और रावण को ऐसे मुगल वाले तरीके से आपने दिखा दिया है। चील कौवे पे क्यों सर? अरे मॉडर्न ज़माने की रामायण है ना सर, तो एक काम करिए ना, राम भगवान को ना ए के फोर्टी सेवन दे दो, और हनुमान जी को क्यों गदा दे दिए सर? हैं मैजिक वाली वो स्टार वॉर में वो तलवार नहीं यूज़ करते हैं, वो वाली तलवार दे दो बहुत बढ़िया से, है ना। और क्या बात है, उसे आ, क्या बोलते हैं, रामा रावण है, उसको क्या करो ना, मिसाइल गन दे दो सर, एकदम जाओ दागो, मिसाइलें दग रही हैं सर। अरे सर मॉडर्न है ना, मॉडर्न वे में प्रेजेंट करो, इधर से मिसाइल उधर से मिसाइल, राफेल उड़ रहे हैं, ये सब, अरे टैंक चल रहे हैं, हैंड ग्रेनेड, ये सब होना चाहिए सर। ये धनुष बाण वाली नहीं है, वी एफ एक्स है सर, कुछ भी ला दो, कुछ भी बनाएंगे। और मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जितने भी एक्टर्स, जितनी भी टीम ने इसमें काम किया है, सर आपको पैसा दिख रहा है क्या कि यहाँ बहुत बड़ी फिल्म है, बहुत बड़ा बजट है, हमारी फ़ीस भी बहुत बड़ी होगी, जेब गर्म हो रही है हमारी, है ना। अरे पचास करोड़ साठ करोड़ फीस होगी, बड़ी बजट, बड़े भाई बड़ी फिल्म है तो बड़े लोग होंगे, है ना। तो ऐसा मत करिए, आपके लाखों चाहने वाले हैं, आपको लाखों देखने वाले होते हैं, पर आप उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाएंगे ऐसी मूवी करके, क्या फ़ायदा आपको, क्या फ़ायदा आपको कि आपका करियर बर्बाद हो जाए। जब आपको देखने वाले या आपको चाहने वाले ही नहीं रहेंगे, जब आपको पचास सुनाने वाले होंगे, तो फिर क्या है आपको? आपको प्यार चाहिए। हम स्टार्स हैं, हैं जैसे मैं हूँ, ठीक है, हम स्टार्स हैं, हम एक्टर्स हैं, हम लोगों को एंटरटेन करते हैं सर, है ना। आप बहुत बड़े हैं, आप बहुत बड़ी हस्ती हैं, उनमें से आपको चाहने वाले में से मैं खुद हूँ, पर जब आप ठेस पहुँचाएंगे हमारे, अरे यार क्यों ऐसे मूवी कर ली, हम कोसेंगे ना, नहीं करनी चाहिए थी ये सब चीज़ें।
और हाँ, तमाम जनताओं से मैं बोलना चाहूँगा कि ये बाइकआउट का ट्रेंड आप लोग ला दिए हैं, ठीक है, क्यों? अगर बाइकआउट का ट्रेंड लाना है तो ऐसी मूवी के लिए लेके आइए ना, आदि पुरुष जैसी मूवी जो सच में एक्चुअल में हमारी भावनाओं को ठेस पहुंचा रही है, है ना। जो अच्छी मूवीज़ हैं उन्हें तो सपोर्ट करो, है ना, उन्हें सपोर्ट करो। बाइकआउट सही चीज़ में लगाओ। बाइकआउट करना है तो यस बाइकआउट Adipurush, अगर ये इस तरीके से दिखा रहे हैं, हमारी भावनाओं को ठेस पहुंचा रहे हैं, है ना। जय बजरंगबली। प्लीज़ अच्छे से दिखाइएगा, वरना मत दिखाइएगा। पाँच सौ करोड़ की मूवी है, पचास करोड़ भी ना कमा पाए। धन्यवाद।